इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ आप अपने यूटूब से किसी वी वीडियो को डाउनलोड करना चाते हूँ बढ़ आप डाउनलोड नहीं कर पाते हूँ जैसे आप अपने यूटूब पर क्लिक करते हूँ यहाँ पर आपको डाउनलोड वीडियो को डाउनलोड करना चाहता हूँ जैसे कि मैं इस वीडियोस को डाउनलोड करना चाहता हूँ यहाँ पर मैं थ्री डॉट पर क्लिक करता हूँ जैसे थ्री डॉट पर क्लिक करता हूँ यहाँ पर आपको डाउनलोड वीडियोस का एक ओप्शन देखने मिलेगा देन इस पर आपको क्लिक करना यहां पर आपको डाउनलोड पर क्लिक करना जैसे आप डाउनलोड पर क्लिक करते हो यहां पर लाइक कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आपको देखने को मिलती होगी जैसे कि आप मेरी स्क्रीम भी देख पा रहे हो तो इस तरह की प्रॉब्लम आप कैसे स्वाल्व कर सकते हो इस इसके लिए अब आपको अपने YouTube पर क्लिक करना हो, जैसे आप अपने YouTube पर क्लिक करते हो, यहाँ पर लाइक कुछ इस तरह से आपको वीडियो से देखने मिलती होंगी, अब यहाँ पर आपको नीचे की साइट कॉर्नर पर हो सकता, आपको मोबायल में उपर की साइट कॉर्नर पर आपको प्रोफाल का लोगो सो हो, यानि कि यहाँ पर आपको इस पर क्लिक करना हो, जैसे आप अपने प्रोफाल का लोगो पर क्लिक करते हो, यहाँ पर लाइक कुछ इस तरह से इंटरफेस आएगा, जैसे कि आप मेरी स्क्रीम भी देख पा रहे हो, अब यहाँ पर एक setting का icons होगा दैन इस पर आपको click करना होगा जैसे आप setting के icon पर click करते होगा यहाँ पर आपको downloads का option देखने होगा दैन इस पर आपको click करना होगा जैसे आप download के option पर click करते होगा यहाँ पर आपको एक setting देखने होगा download over wifi only यह option आपका यहां से enable होगा तो इस option को यहां से आपको disable कर देना हो जैसे आप disable कर देते हो इसका means यह होता जैसे कि जब आप अपने mobile को wifi से connect करो तभी आपको videos download होगा otherwise आपको कोई भी videos आपको YouTube में download नहीं होगा तो यहां से आपको buy करना हो अब मैं आपको live proof के साथ दिखाने वाला हूँ आपको जो video download होना start होगा या नहीं अब इसके लिए मैं फिर से 3.0 पर click करता हूँ और यहां पर आपको download video वाले option पर click करना होगा जैसे इस पर आप click करते हो देने यहां से अब आपको buy करना फिर से आपको पर profile के logo पर click करना होगा जैसे कि आप मेरी screen भी देख पार होगा यहां पर यह video download हो चुका है बहुत fast तो इस तरह से आप भी अपने mobile videos को download कर सकते हो यानि कि इस problem को आप solve कर सकते हो इस videos को आप offline भी चला सकते हो